गुड मॉर्निंग टू ऑल, आपका अपने स्वागत है। आज राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश हैं उसमें पूर्वी जो मैदानी प्रदेश है उसकी आज हम चर्चा करेंगे। और जैसा कि पूर्व में हमने बताया है कि जो पूर्वी जो भाग है वो राजस्थान का सबसे सघन बसा हुआ, सबसे ज़्यादा जो जन जन घनत्व वाला जो भाग है उसके रूप में जाना जाता है। क्योंकि ये जो पूर्वी जो मैदानी प्रदेश है इसकी जो स्थिति है वो दक्षिण पूर्वी राजस्थान का जो पठारी प्रदेश है और अरावली जो पश्चिम में स्थित है उसके मध्य में स्थित है। या हम ये कहें कि जो पूर्वी जो मैदानी प्रदेश है राजस्थान का, उसकी पश्चिमी सीमा अरावली के द्वारा तथा 50 सेंटीमीटर की जो जलवायु रेखा है उसके द्वारा निर्धारित होती है। चूँकि ये मैदानी क्षेत्र है, इसका जो निर्माण है वो विभिन्न नदियों के द्वारा लाए गए जो अवसाद थे उसके निक्षेपण से हुआ है, इसलिए इस पूर्वी मैदानी भाग के अंदर जलोढ़ कोप मृदा का निक्षेपण देखने को मिलता है, जिसकी उर्वरक क्षमता अच्छी होती है। साथ ही क्योंकि ये मैदानी क्षेत्र है इसलिए यह कृषि के दृष्टिकोण से, परिवहन के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही राजनीतिक दृष्टिकोण से भी कहें तो इसी पूर्वी मैदानी प्रदेश के अंदर राजस्थान की जो राजधानी है जयपुर भी स्थित है, इसलिए इसका महत्व और अधिक हो जाता है। अब यहाँ ये जो पूर्वी मैदानी प्रदेश है इसकी जो सामान्य चीज़ें हमने चर्चा की उसको हमने यहाँ स्लाइड में भी आप लोगों को दिखाया है कि अरावली श्रृंखला पश्चिमी तो 50 सेंटीमीटर की जलवायु रेखा द्वारा निर्धारित होती है। इस क्षेत्र के अंदर जो औसत वर्षा होती है वो 50 से 80 सेंटीमीटर होती है, लेकिन ये जो बरसात का जो औसत है वो दक्षिणी जो पूर्वी मैदानी भाग है जिसमें माही बेसिन वाला जो भाग है वहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है। और या तो दक्षिण से उत्तर की तरफ जाएं या पूर्व से पश्चिम की तरफ जाएं तो ये औसत वर्षा की जो मात्रा है उसमें गिरावट हमें देखने को मिलती है। चूँकि यहाँ पर जलोढ़ मृदा है, कोप मृदा है, तो उसकी जो उपजाऊपन अधिक होने के कारण ये राजस्थान का सर्वाधिक उपजाऊ क्षेत्र है, इसलिए आर्थिक दृष्टिकोण से भी पूर्वी मैदान का राजस्थान में विशेष महत्व है। यहाँ इसके क्षेत्रफल की बात करें, राजस्थान के कुल क्षेत्र के ऊपर 23% जो क्षेत्र है उसके ऊपर पूर्वी मैदान का विस्तार देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ राजस्थान की उनतालीस प्रतिशत जो जनसंख्या है वो निवास करती है। पूर्वी जो मैदान है उसका जो पूर्वी जो भाग है विंध्यन जो पठार है वहाँ तक फैला हुआ है, या ये कहें कि जो विंध्या पर्वत का जो अग्रिम भाग है वहाँ तक इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। और उत्तर और उत्तर पूर्व की तरफ पूर्वी जो मैदानी भाग है वो गंगा यमुना का जो मैदानी प्रदेश है उसमें जाकर मिल जाता है।
यहाँ जो सिंचाई जो की जाती है उसके अंदर जो कुओं के द्वारा राजस्थान के अंदर जो सिंचाई की जाती है उसमें सर्वाधिक जो क्षेत्रफल है इस पूर्वी मैदानी प्रदेश के अंदर ही देखने को मिलता है। उसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि यहाँ राजस्थान में अधिकांश जो नदियाँ हैं वो वर्षा आधारित हैं, वर्ष भर बहती नहीं हैं। पूर्व की तरफ भी कहें तो एक वर्ष भर बहने वाली नदी के रूप में चंबल नदी को यहाँ पे माना जाता है, जिसकी उत्पत्ति की मध्य प्रदेश में होती है। अगर जो छप्पन का जो मैदान है उसकी स्थिति भी इसी पूर्वी मैदानी प्रदेश है, जो कि बांसवाड़ा वह प्रतापगढ़ के मध्य के अंदर जो फैला हुआ जो मैदानी क्षेत्र है उसको छप्पन का मैदान के नाम से जाना जाता है। जब हम पूर्वी मैदानी प्रदेश की बात करते हैं तो इसके विस्तार की जब हम बात करते हैं तो भरतपुर, अलवर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, जयपुर, दौसा, टोंक, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, वहाँ पर ये प्रतापगढ़ के अंदर भी इस मैदानी प्रदेश का जो विस्तार है हमें देखने को मिलता है। इसको अध्ययन के दृष्टिकोण से पूर्वी मैदानी प्रदेश को हमने चार भागों में बांटा है, बनास बेसिन, मध्य माही बेसिन, चंबल बेसिन और बाणगंगा बेसिन। नदियों के द्वारा निर्मित जो क्षेत्र होता है उसको हम बेसिन के नाम से जानते हैं। क्योंकि बनास और बाणगंगा का जो मैदानी क्षेत्र है वो एक दूसरे से जुड़ जाता है, तो कई बार अध्ययन के दृष्टिकोण से दोनों को एक साथ भी हम अध्ययन करते हैं। अब एक एक मैदानी क्षेत्र की बात करें तो यहाँ हमने इस डायग्राम के अंदर आपको यही बताने की कोशिश की है कि ये जो चंबल का मैदानी क्षेत्र है, क्योंकि इसका जो विस्तार है ये पूर्वी जो पठारी प्रदेश है उस तक भी देखने को मिलता है, क्योंकि चंबल नदी की जो सहायक नदियां हैं, चाहे वो पार्वती हो, काली सिंध नदी हो, इनका जो प्रवाह जो क्षेत्र है वो पठारी क्षेत्र के ऊपर भी होता है, इसलिए इसके बहाव क्षेत्र के अंदर इसको शामिल कर लिया जाता है। यहाँ दक्षिण राजस्थान के अंदर आपके डूंगरपुर, बांसवाड़ा, यहाँ माही बेसिन, ये बनास, अगर क्षेत्रफल मतलब राजस्थान राजस्थान के अंदर बहने वाली सबसे बड़ी जो नदी है उसकी अगर हम बात करें जिसकी उत्पत्ति भी राजस्थान में हो और सबसे ज़्यादा बहाव क्षेत्र राजस्थान में हो, तो वो बनास नदी राजस्थान का सबसे अधिक बहाव क्षेत्र वाली नदी के रूप में जानी जाती है। यहाँ ये बाणगंगा नदी है, ये गंभीरी और पार्वती, तो ये इस तरह से। अब यहाँ इसी चीज़ को हमने दूसरे मैप के अंदर समझाने की कोशिश की है। ये जो ग्रीन शेड से इसको हमने चंबल बेसिन, लेकिन इसका जो उत्तरी जो भाग है वो बाणगंगा का जो मैदानी क्षेत्र है उसके रूप में जाना जाता है। और ये मिडल माही जो बेसिन है, मध्य माही बेसिन है, जिसका कि विशेषकर प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, वहाँ इसका विस्तार देखने को हमें मिलता है।
माही बेसिन या जिसको, जिसके द्वारा छप्पन का जो मैदानी क्षेत्र है, इसका जो प्रवाह क्षेत्र है, इसका जो निर्माण होता है वो माही व उसकी सहायक नदियों के द्वारा होता है। इस मैदान का जो विस्तार है उदयपुर के दक्षिण में डूंगरपुर, बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ जिलों के अंदर देखने को मिलता है। अगर इसकी उत्पत्ति की बात करें माही नदी की, तो इसकी उत्पत्ति मध्य प्रदेश के धार जिले में सरदारपुर नामक स्थान से, विशेषकर मेहद महू झील जो क्षेत्र है वहाँ से निकलकर ये बांसवाड़ा में प्रवेश करती है। प्रतापगढ़ डूंगरपुर में बहती हुई गुजरात में जाकर जो खंबात की जो खाड़ी है वहाँ जाकर ये गिर जाती है। क्योंकि इस नदियों के द्वारा भी अत्यधिक जो अवनाली का गली इरोजन जो किया गया है, जिसके कारण काफ़ी गहराई तक ज़मीन जो है विच्छेदित हो जाती है, तो यहाँ के जो विच्छेदित जो पहाड़ी भूभाग होते हैं उनको स्थानीय भाषा में वांगड़ या वांगवड़ के नाम से जाना जाता है। ये जो माही नदी के द्वारा जो निर्मित जो मैदानी क्षेत्र है, इसका जो ढाल है पूर्व से पश्चिम की ओर है, इसीलिए ये जो नदी है एमपी से निकलकर उत्तर की तरफ आपके राजस्थान में बांसवाड़ा में प्रतापगढ़ देन डूंगरपुर से होती हुई गुजरात में प्रवेश कर खंबात की खाड़ी में चली जाती है। चंबल बेसिन की बात करें तो जैसे मैंने कहा कि राजस्थान के अंदर बहने वाली एकमात्र ऐसी नदी है जिसके अंदर वर्ष भर पानी रहता है। चूँकि इसकी उत्पत्ति मध्य प्रदेश के महू जो जगह होती है उसके समीप जानापाव की पहाड़ियों से इसकी उत्पत्ति होती है और राजस्थान के अंदर ये चित्तौड़गढ़ जिलों के भैंसोरगढ़ तहसील के अंदर प्रवेश करती है, जो वहाँ पर चौरासी गढ़ चौरासी गढ़ गांव स्थित है। क्योंकि चंबल जो नदी है इसके द्वारा अत्यधिक गली इरोजन किया गया है। नदी के द्वारा लंबवत अपरदन किए जाने के कारण गहरी खाइयाँ बन जाती हैं, जिनको हम बियड़ या उत्कत या बेडलैंड जो स्थलाकृति होती है उसके नाम से जानते हैं। क्योंकि इस नदी के द्वारा भी नवीन जलोढ़ या कोप मिट्टी का निर्माण हुआ है, तो इसके जहाँ नदी के द्वारा मिट्टी का निर्माण किया गया वहाँ पर अच्छी कृषि की संभावनाएं हैं, लेकिन यहाँ पर जो गली इरोजन की जो प्रवृत्ति हमें देखने को मिलती है उसके कारण यहाँ जो उत्पादन है या मृदा की जो क्वालिटी है उसके ऊपर नकारात्मक जो प्रभाव है हमें देखने को मिलता है। यहाँ डायग्राम में हमने यही बताने की कोशिश की है कि ये जो चंबल बेसिन है, चंबल बेसिन जो राजस्थान के अंदर चित्तौड़गढ़ के अंदर प्रवेश कर ये जो राजस्थान के विभिन्न जिलों के अंदर जो बहती है, चाहे वो सवाई माधोपुर हो, करौली हो, तो और उसके बाद इसकी जो सहायक नदियाँ हैं, चाहे परवन, पार्वती, कुनू, या बनास जो इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है, उसके द्वारा भी इस क्षेत्र के अंदर जो मैदानी क्षेत्र होता है उसका निर्माण, और यहाँ चूँकि इन इस नदी के द्वारा गली इरोजन के कारण यहाँ पे बीहड़्स का निर्माण हो जाता है। इन बीहड़ को स्थानीय भाषा में डांग नाम से भी जाना जाता है, जिसका सर्वाधिक जो विस्तार है वो धौलपुर में, सवाई माधोपुर में, टोंक जिले के अंदर हमें देखने को मिलता है, जो कि इसके अपवाह क्षेत्र के अंतर्गत ये जो जिले हैं आते हैं। अब जो बाण गंगा है या बनास नदी है उसके जो क्षेत्र को भी हम यहाँ शामिल करते हैं। चूँकि जो बनास नदी है चंबल की सहायक है, लेकिन जो बनास नदी का जो विस्तार है अपवाह क्षेत्र का, वो जयपुर से उत्पन्न होने वाली जो बाणगंगा नदी है उसमें जाके मिक्स हो जाता है। यहाँ इस डायग्राम में हमने आपको यही बताने की कोशिश की है कि ये जो रेड कलर है ये आपके बाणगंगा का जो प्रवाह क्षेत्र है उसको दिखाता है, ये वाला जो ब्लू कलर है ये गंभीरी नदी को दिखाता है, और ये येलो वाला बनास मतलब लाइट येलो जो कलर है वो बनास नदी को, और ये ऑरेंज जो कलर है वो चंबल नदी को दिखाता है। जो बनास बाणगंगा तथा बनास की जो सहायक नदियां हैं, चाहे बैड़ाच हो, कोठारी हो, मैनाल हो, गंभीरी हो, मोरेल हो, उनके द्वारा इस मैदान का निर्माण हुआ है। इस मैदान के अंदर जो औसत वर्षा जो होती है वो 60 से पैंसठ सेंटीमीटर के बीच में होती है, और ये जो वर्षा यहाँ पे उपलब्ध जलोढ़ मृदा संसाधनों की उपलब्धता के कारण ये क्षेत्र कृषि उत्पादन के दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इस मैदान का जो उत्तरी पूर्वी भाग है, विशेषकर जो टोंक मालपुरा, टोंक में स्थित मालपुरा व करौली का जो मैदान है वो अत्यंत कटा फटा है। तो यहाँ पर भी उत्कत स्थलाकृति या बीहड़ जैसी चीज़ें हमें देखने को, जो टोपोग्राफी है वो देखने को मिलती है। और यहाँ जो मैदानी क्षेत्र है, जो यहाँ निर्मित जो चट्टानें हैं वो काफ़ी पुरानी चट्टानें जो शिष्ट और निष्ठ से निर्मित है। अगर उत्पत्ति की बात करें बाणगंगा नदी की, तो इसकी जो उत्पत्ति होती है वो बैराठ में जो बीजक की जो पहाड़ियाँ हैं जो जयपुर में स्थित है वहाँ होती है। उसके बाद ये जो नदी है जयपुर के बाद दौसा then Bharatpur में बहने के बाद उत्तर प्रदेश में जाकर यमुना नदी में फतेहाबाद में जाकर मिल जाती है। बनास नदी का जो बहाव क्षेत्र है उसको खैराड़ प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। तो यानी चूँकि ये एक मैदानी क्षेत्र है, विभिन्न नदियों के द्वारा निर्मित है, यहाँ पर जो मृदा है वो उच्च क्वालिटी की उपलब्ध है और साथ ही यहाँ पर जो भूमि है वो मैदानी होने के कारण ये कृषिगत दृष्टिकोण से, औद्योगिक दृष्टिकोण से, परिवहन के दृष्टिकोण से काफ़ी अनुकूल स्थिति रखती है, इसलिए यहाँ पर अत्यधिक जन घनत्व, अत्यधिक जनसंख्या भी हमें देखने को मिलती है। तो इस तरह से अगर जब हम भौतिक प्रदेशों की बात करते हैं तो आर्थिक दृष्टिकोण से राजस्थान का जो पूर्वी मैदानी जो भाग है वो राजस्थान के अंदर महत्वपूर्ण एक अर्थव्यवस्था के दृष्टिकोण से, राजनीतिक व्यवस्था के दृष्टिकोण से स्थान रखता है। साथ ही चूँकि यह जो क्षेत्र है उसका दक्षिणी भाग जहाँ अरब सागर से भी अपने मानसून की प्राप्ति करता है, साथ ही इसका उत्तर और पूर्वी जो भाग है वहाँ पर जो बंगाल की खाड़ी का जो मानसून है उससे भी यहाँ जो वर्षा होती है वो अच्छी मात्रा में होती है, जो कि यहाँ की कृषिगत जो व्यवस्था है, कृषिगत जो अर्थव्यवस्था है उसके लिए काफ़ी अनुकूल है। इस दृष्टिकोण से ये जो पूर्वी मैदानी जो क्षेत्र है जो कि जिसका निर्माण विभिन्न नदियों के निक्षेपण से हुआ है, इसका जो उत्तरी भाग जैसे हमने आपको बताया भी है कि जाके गंगा यमुना का जो मैदानी भाग है उससे मिल जाता है। तो ये जो राजस्थान का जो तीसरा जो भौतिक प्रदेश है उसके ऊपर आपसे हमने चर्चा की। आप लोगों से मैं बार बार कहता हूँ कि आपकी कोई भी क्यूरीज अगर होती है तो वो आप कमेंट बॉक्स में डालिए। आपको पसंद आता है आप वीडियोज़ को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जब से कि जब भी हम आपको वेयर वीडियो शेयर करें तो आपके पास वो नोटिफिकेशन आ जाए। धन्यवाद।